कुछ हिस्से पर वो कमर्शेल एक्टिविटी करेंगे और क्रॉस सब्सिडी के माध्यम से वो गरीबों को यह मकान उप्लब्ब कराएंगे शेहरों में मल्टी स्टोरी बिल्डिंग के माध्यम से गरीबों को मकान मिलेंगे और यदि छोटे शेहर या गाउं है तो उसमें plot या individual भी plot देकर भी गरीबों को उनके घर की सुविधा उपलग्द कराई जाएगी इस पूरी योजना के माध्यम से हम यह सुनिश्चित करेंगे कि जो हमारा commitment है जो हमारी कट्टी बद्धता है कि गरीबों को उनका मकान मिल सके वो हम पूरा करेंगे एक निड़ने और आची cabinet में लिया गया है मध्यपदेश के बेगा सहरिया और भारिया जो अतिपिश्री जाती के हमारे भाई बहन हैं उनकी आजीविका की विवस्था को और सुद्रन करने के लिए मुख्यमंत्री दुधारू गाय प्रदाई कारिक्रम की शुरुआ की जाएगी और इसमें गाय के साथ साथ भैस भी इन वर्व के लोगों को सरकार की ओर से दी जाएगी प्रतेग विक्ति को दो दुधारू पशू उपलब्द कराए जाएंगे जिनके माध्यम से वो अपनी आजीविका को चला सके और इसमें एक बात का और निर्णे लिया गया है क्योंकि ये तीनों जाती के हमारे भाई बंदू बहुत ही सीधे साधे जीवन जीने वाले है तो इन दुधारू पशूओं की जो प्रोडक्ट है जो दूध है या गोमूत्र है या गोबर है इसका मार्केट लिंकेज की भी संपूर्ण विवस्था की जाएगी इसमें पूरी तरह से विभाग ये सुनिश्चित करेगा कि ऐसे हमारे भाई बहन जिनको इस योजना के तहट पशू उपलब्ज कराए जा रहे हैं या तो उनकी कॉपरेटिव सोसाइटी बने जो डेरी जो हमारा कॉपरेटिव का मुमेंट है उससे जुड़े या किसी भी तरह से उनके जो पशू है उनका जो प्रोड़क्ट है उसका मार्केट लिंकेज ठीक धंग से हो सके और इसके लिए संपूर्ण योजना बनेगी और ये बहुत ही महत्पूर्ण इन जातियों के भाई बहनों के जीवन को सुधारने वाला का निर्ने आज सरकार की दौराँ लिया गया है क्योंकि लगातार नर्सिंग कॉलेजस के अधिक्टा हो रही है उनकी पहर दरशिता उनके सेटिफिकेट समय से मिल सकें उनका रिजिस्टेशन समय से हो सकें इसलिए बहुत दिनों से ये महांग उठ रही थी कि इनको प्रशाश की रूप से और मजबूत किया जाए तो 37 पदों का आज श्रजन किया गया है इसका आर्थिक भार सरकार पर नहीं बिल्कि नर्सिंग कॉंसिल पर ही आएगा एक बड़ा निर्णे और सरकार की और से लिया गया है मद्यपदेश के स्टेट डेटा सेंटर जो की पहले बना था उसको और तकनीक के रूप में और उसकी विवस्थाओं को और चुस्त दुरुस्त करने के उद्देश से उसके विस्तार का आज निर्णे लिया गया है उसके साथ साथ डिजास्टर रिकवरी साइट भी डेवलप करने का निर्णे लिया गया है इसमें लगभग सरकार के और से 61 करोर रुपे का व्याय होगा ये समस्त आगे के जो भी योजनाएं हैं जो भी हमें काम करना उसके डेटा कलेक्शन के साथ साथ डिजास्टर मेनेजमेंट के लिए भी बहुत उप्योगी होगा एक निजने सरकार के और से और लिया गया है पॉलिसी डिसीजन है अभी देश में बहुत तेजी से पंप हाइड्रो स्टोरेज परियोजना लागू करने के एक बड़ा इस तरपर काम हो रहा है मंद्परदेश में भी हमने ये निolitने लिया है कि पंप हाइड्रो स्टोरेज परियोजना का क्रियानवन मंद्परदेश में किया जाएगा अभी जो इन दोर में इंवेस्टर समिट हुई उसमें बड़े स्तर पर इस योजना से परिया है तो आज ये निर्णे लिया गया है कि इसको हम एप्रूफ करते हैं इस पॉलिसी को इसके साइट का चैन करना उसकी वाइवलिटी देखना और उसको किस ढंग से हम इन्वेस्मेंट के लिए उप्योग कर सकते हैं इसका नव करनी है उर्जा विभागा पूरा पॉलिसी बना रहा है और आज इसकी भी केविनेट में इस पर हानी भरी गई है इसी तरह उच्छे नयायला मद्यपदेश जवलपूर के परिक्षा सेल में बीस नए पदों को स्रजित करने का भी निर्णाय आज केविनेट में हुआ है जी ने ने एक मामले का फैसला था जो विशय था उसमें श्रीमत्री शद्धा मालवी बुत्री स्वर्गी श्री आरेस राठोर तत्कालिक अपर संचालेक आर्थी केवन सांखी की संचनालाय का ये प्रस्ता हो था पर मान्य मुख्यमंत्री जीन में उस पर ये नेड़ने लिया कि आब सभी इस तरह के जो प्रक्रण है उन सभी को अनुकमपन युक्ति दी जाएगे तो अब ये पॉलिसिट कि जो भी अधिकारी कर्मचारी उनकी बेटियों को भी अनुकमपन युक्ति मिलेगे एक बड़ा नेज़ी झाल